Hello guys, welcome back to my YouTube channel Shivam Rex. तो एक बार फिर से आप सभी का welcome है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज का long answer BA part third वाले जो बच्चे हैं, बीए फाइनल वाले जो बच्चे हैं, उनके लिए लॉन्ग आंसर लेकर आ गया हूँ मैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो what do you understand by metaphysical poetry? Metaphysical poetry का ज़बरदस्त लॉन्ग आंसर है ये। आज तक ऐसा लॉन्ग आंसर आपने देखा नहीं होगा यूट्यूब पे। बहुत अच्छे से मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा हिंदी में। और what are its characteristics, और इसकी चारित्रिक विशेषताएं क्या हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन। मेटाफिजिकल, मेटा का मतलब होता है सुंदरता, फिजिकल मतलब शारीरिक। हमारे शारीरिक जो सुंदरता होती है उसके बारे में इसमें दिखाया गया है। तो metaphysical is a term which is non generally applied to the to speak of a group of seventeen century, C E N T U R Y. तो आप ध्यान रखना, C E N T U R Y, century poet. सत्रहवीं शताब्दी का एक ग्रुप था कवियों का, उसमें कौन कौन थे? चीफली जॉन डन थे, क्राउ थे, जॉर्ज हर्बर्ट थे, क्रॉशा थे, हेनरी वॉघम थे, मार्वेल क्लेवलैंड थे and Cowley. According to etymologically, etymologically एक डिक्शनरी उसके अनुसार मेटाफिजिकली का जो मीन्स है, what is beyond the physical something, hereafter something, behind something, मतलब कुछ ऐसा है जो आपकी कल्पना के परे है। Supernatural, hypocritical and transcendentalism. Transcendentalism का मतलब होता है श्रेष्ठ विचार दिखाए गए हैं इसमें। इस जो पोइट्री है इसमें श्रेष्ठ विचारों को दिखाया गया है। हाइपोक्रिटिकल ढोंगी हैं, कपटी है, बहुत ज़्यादा भद्दी लैंग्वेज में लिखते हैं ये। आगे characteristics of metaphysical poetry. Metaphysical poetry की क्या क्या विशेषताएं हैं? तो metaphysical poetry प्रेजेंट, प्रस्तुत करती है सुप्रीम, सर्वश्रेष्ठ न्यूक्लियोनेस थॉट्स, उच्च स्तर के विचारों को, and expression of new thought, नए विचारों को। फाल्सहुड, झूठे विचारों को ज़्यादा दिखाती है क्योंकि पोइट्री में झूठपन ज़्यादा होता है, आपको पता ही होता है। फेरी वे, स्ट्रिक्टनेस, मतलब वो गंभीरता दिखाई गई। यूनिटी ऑफ थॉट, विचारों की एक यूनिटी दिखाई गई है। एंड इमोशन, और भावनाएं दिखाई गई हैं। इंटेलिजेंसी, बुद्धिमत्ता दिखाई गई है। एंड इमोशन, भावनाएं दिखाई गई हैं। पोइट्री फॉर्म्स, पोइट्री का जो रूप है फाल्सहुडनेस है, झूठा है। एंड हाइपरबोल, ढोंगी है, बोलबाला है, बड़ा चढ़ाकर बताने वाली पोइट्री है इनकी। ये जो जितने व्यक्ति हैं ऐसी पोइट्री बताते हैं, बहुत ही ज़्यादा बड़ा चढ़ाकर। प्रेजेंटेशन, प्रस्तुतिकरण करते हैं। दिस पोइट्री is known, जानी जाती है फॉर द एक्सप्रेशन, भावनाओं के लिए, of Elizabethan age, Elizabethan age के, which was full of, जो एलिजाबेथन एज था जो भरा हुआ था फाल्सहुड, धोखेबाजी से, एंड आर्टिफिशियली बनावटीपन से। सम ऑफ देम उसकी कुछ जो बातें हैं, आर डिस्क्राइब वर्ण की गई हैं, फॉलोइंग निम्नलिखित। सबसे पहले जो metaphysical poetry में क्या है, विट देखने को मिलता है आपको। विट माने क्या होती है गाइस? चतुराई। तो विट इज नॉन, विट को जाना जाता है as the sign of dissimilar image. Dissimilar image ऐसी होती है, भिन्न भिन्न प्रकार की जो इमेज होती है, और डिस्कवरी ऑफ दोज थिंग्स, उन वस्तुओं की खोज होती है, विच अपेरेंटली जो पूरी तरह से प्रत्यक्ष रूप से अनलाइक अपसंद है, पसंद नहीं करते द मेटाफिजिकल पोएट। कुछ ऐसे भी पोएट होते हैं जो मेटाफिजिकल पोएट होते हैं, उनकी बातों को पसंद नहीं करते। तो दुनिया में हर तरह के आदमी मिलेंगे, कुछ पोएट्री को पसंद करते हैं, कुछ पोएट्री को पसंद नहीं करते हैं। आर ग्रेट महान होते हैं, विट्स ग्रेट विट महान विट से भरे हुए होते हैं। अकॉर्डिंग टू एरिस्टोटल, अरस्तु के अनुसार, the use of wit, wit का जो यूज है इन डिफरेंट फॉर्म विभिन्न रूपों में, एज टू प्रेजेंट प्रस्तुत किया गया है, सरप्राइज सरप्राइज करने वाला, आकर्षित करने वाला, विच इज मोर इफेक्टिव जो बहुत ज़्यादा प्रभावशाली है, that way is known for the regarding presentation. यही बात है जो पोइट्री को प्रेजेंटेशन करती है, प्रस्तुत करती है। विद इट इसके साथ, विट क्रिएट्स, विट क्रिएट्स करता है a bound at the large scale, large scale पर विट देखने को मिलता है, विद ह्यूमन एक्सपीरियंस मानव के अनुभव में। एज जैसे ये जो कोटेशन है ये आपको ब्लैक पेन से लिखनी है, इसलिए ब्लैक पेन से लिखी हुई है इसमें भी। Love with excess of heat, जो प्रेम किया जाता है, एक्सेस ऑफ हीट जो सबसे ज़्यादा प्रेम किया जाता है, अगर आप प्रेम को सबसे ज़्यादा करते हैं, more young than old, young की अपेक्षा देन ओल्ड। कुछ जो आपने देखा होगा कि अगर आपका प्यार सच्चा है तो वो आपको तब तक रहता है जब तक आपका जो पार्टनर है वो बूढ़ा ना हो जाए, तब तक आपका प्रेम रहता है। कुछ प्रेम ऐसा होता है कि जैसे जैसे सुंदरता खत्म होती गई प्रेम भी खत्म होता गया। तो ऐसा प्रेम नहीं होना चाहिए, ऐसा प्रेम होना चाहिए जो ओल्ड अवस्था में भी आपका बना रहे। Death kills with too much of cold, जो डेथ किल्स कर देती है टू मच ऑफ कोल्ड। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट कोटेशन है, इन्हें लिखना जरूर है आपको। नेक्स्ट हेडिंग है जॉय इन थॉट्स, विचारों में आनंद है, एंड एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन में भी आनंद है। Doctor Johnson tells, doctor Johnson ने बताया है, क्या बताया? द मेटाफिजिकल पोएट, जो मेटाफिजिकल पोएट है, वांटेड चाहते हैं टू टेल बताना, दोज पॉइंट ऑफ व्यू उन विचारों को जो कंसिडर समझते हैं न्यू, जो नए विचार हैं उन्हें ही मेटाफिजिकल जो पोएट है वे बताना चाहते हैं। दे ट्राई टू यूज, वे यूज़ करने की कोशिश करते हैं क्या, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थॉट को, उच्च स्तर के विचारों को, एंड लैंग्वेज को, as well as lyrical tone को।
They do not like, वे पसंद नहीं करते, टू फॉलो ट्रोडन पथ, जो भूले बिसरे पथ हैं, मतलब पुराने स्तर के जो पथ होते हैं, जो चलने वाले होते हैं, पुराने रीति रिवाजों पर जो चलने वाले होते हैं, उन्हें पसंद नहीं करते हैं मेटाफिजिकल जो पोएट होते हैं। एक्चुअली वास्तव में दे फॉलोड देयर इमेजिनेशन, वे उनकी इमेजिनेशन को फॉलो करते हैं, टू एक्सप्रेस प्रस्तुत करने के लिए, थॉट्स विचारों को, ऑफ रियलिटी वास्तविकता के। डूइंग सच ऐसा करके, दे ऑलवेज डिजायर वे सदैव इच्छा करते हैं, टू गेट पाने की, suspense for their reader usually, ऐसा करके वे जो मेटाफिजिकल पोएट होते हैं वो अपने रीडर्स को सस्पेंस में रखते हैं। आपने देखा होगा सस्पेंस क्या होता है, एक मूवी होती है, ठीक है, एक मूवी होती है, उसमें अगर हर चीज़ क्लियर कर दी जाती है तो आप बीच में ही फिल्म को छोड़ के चले जाओगे। तो पोइट्री भी ऐसी है, तब तक उसके विचार को क्लियर नहीं करती जब तक कि पूरी पोइट्री ओवर ना हो जाए, ख़त्म ना हो जाए, तब तक पोइट्री को आप नहीं समझ सकते कि ये क्या कहना चाहते हैं। आगे नेक्स्ट हेडिंग है कंसीट। कंसीट का मतलब होता है जो वो होती है बाहरी प्रकृति होती है, बाहरी परिवर्तन होता है, कंसीट। ये जो metaphysical poetry है पूरी तरह से कंसीट से भरी हुई है। तो देखते हैं, metaphysical poetry is full of conceits view, conceits प्रकार के व्यू हैं इसमें। And a metaphysically poet takes interest in specially to use unclear, मतलब मेटाफिजिकल जो पोएट होते हैं वो उसमें इंटरेस्ट ज़्यादा लेते हैं जो अनक्लियर होती है चीज़। क्लियर तो होती है जो अनक्लियर होती है, जो कभी क्लियर नहीं हुई आज तक। एंड आउट ऑफ सेंस, जो सेंस के परे है। वर्ड्स नाउ अब conceit is a literature, conceit जो है एक साहित्य फॉर्म है, विच मीन जिसका अर्थ होता है a stressful and unequal compression parison, comparison मतलब अनइक्वल कंपैरिजन, एक अनइक्वल तुलना जिसकी कोई तुलना ना की जा सके। It is the medium by which, ये एक मीडियम है, साधन है, बाय विच जिसके द्वारा ए मेटाफिजिकल पोएट, जो मेटाफिजिकल पोएट होता है, प्रेजेंट करता है हिज विट, अपने विट को, इन द क्लियर वे, स्पष्ट तरीके से। अकॉर्डिंग टू बेनेट, बेनेट के अनुसार conceit is such a point, एक ऐसा पॉइंट है एट विच जिस पर कॉम्बिनेशन इमोशन, ये इमोशन लिखा हुआ है स्टूडेंट ठीक कर लेना, E O M O E M O T A T I O N, emotion, E M O T I O N, emotion लिखा हुआ है, ये थोड़ी स्पेलिंग रॉन्ग हो गई थी। एंड इमेजिनेशन जो कल्पना होती है, आर प्रेजेंटेड प्रस्तुत की जाती है इनटू वन प्रत्येक में।
इंटेलिजेंसी, जो इंटेलिजेंसी होती है, इज़ द एसेंशियल, आवश्यक होती है, at the part of conceit के एज मेटाफिजिकल, जैसा मेटाफिजिकल होते हैं। सो, ये दिखावा करते हैं किसका, लर्निंग का एंड स्कॉलरशिप का। स्कॉलरशिप मतलब विद्वानता का दिखावा करते हैं। ये जो पोएट होते हैं ये ऐसी ऐसी बातें लिखते हैं पोएट्री में कि हम सोचते हैं कि बड़े स्कॉलर हैं, बहुत ज्ञान है इन्हें, लेकिन ये दिखावा करते हैं, इन्हें ज्ञान कुछ नहीं होता। तो इसकी स्पेलिंग ठीक कर लेना, सो की S H O W. Heading start करते हैं। According to doctor Johnson, doctor Johnson के अनुसार मेटाफिजिकल जो पोएट होते हैं were intelligent, I N T E double L I G E N T, spelling ठीक कर लेना। And there was only one purpose, उनका एक ही उद्देश्य होता है, ऑफ देम उनका, to visual the action. Action जो होते हैं का दृश्यों को विजुअल करना होता है। आगे metaphysical poetry is full of intelligence, बुद्धिमत्ता से भरी हुई है, ऑफ इट्स पोएट, उसके खुद के कवियों के। ओनली डॉन एंड क्राउ, केवल डॉन और क्राउ ही ऐसे हैं प्रॉपर एग्जाम्पल है ऑफ सेइंग, ये कहने के दैट की metaphysical poetry had new thought. Metaphysical poetry के अंदर जो नए विचार आए हैं केवल इन दो कवियों की वजह से आए हैं जिन्होंने टू प्रेजेंट प्रस्तुत किए हैं देर आइडिया, अपने विचार। मेटाफिजिकल पोएट, जो मेटाफिजिकल पोएट होते हैं, वर दोज, वर की स्पेलिंग गलत है ये, W E R E, were those people, वो पीपल हैं, वो लोग हैं, हुज माइंड, जिनका mind one of full of intelligence, intelligence से भरा हुआ था, बुद्धिमत्ता से भरा हुआ था, वेल कल्चर, बहुत अच्छी uh, उनकी सभ्यता थी, एंड द वे, उनके पास एक तरीका था टू एक्सप्रेस, व्यक्त करने का, देर इंटेलिजेंसी, अपनी बुद्धिमत्ता को, इज नॉन, जो जाने गए हैं, अब उन्हें पहचाना गया है, for the expression of logical thought, उनके जो थॉट थे बिल्कुल तर्क से भरे हुए थे, एक एक बातों में उनकी सच्चाई थी। ठीक है, तो आगे चलते हैं। नेक्स्ट हेडिंग है हमारा हाइपरबोल। हाइपरबोल आपको पता है, हाइपरबोल का मतलब होता है कोई बात को बड़ा चढ़ा कर कहना, एंड फाल्सहुड, झूठापन, ये दोनों ही metaphysical poetry में आपको देखने को मिलते हैं। The thought of metaphysical poet, metaphysical poet के जो कवियों के थॉट्स हैं आर ऑलवेज सरप्राइज, ऐसे होते हैं हमें सरप्राइज करते हैं। देर इज ए लेक, उनमें कमी होती है in metaphysical poetry, metaphysical poetry की, एज ऑफ नेचुरल ब्यूटीनेस, उसमें नेचुरल ब्यूटीनेस नहीं होती। कभी भी metaphysical poetry में बनावटीपन ज़्यादा दिखाई देगा, नेचुरल ब्यूटी नहीं होगी। The metaphysical poetry is full of artificiality, लिखा हुआ है इसमें बनावटीपन से भरी हुई है, and hyperbole views, hyperbole views करो ये W V I E W S, views, और बड़े चढ़ाकर जो बोलने वाले शब्द होते हैं उनसे भरी हुई है। सो इन इट, इसमें there must be some of original work, there must be some of original work, वो कहता है कि इसमें ओरिजिनल वर्क होना चाहिए था। द metaphysical पोएट क्रिएट्स, उत्पन्न करते हैं, क्या उत्पन्न करते हैं? अनक्लियर ग्रेटनेस, अनक्लियर ग्रेटनेस, ऐसी महानता को जो कभी क्लियर नहीं हो पाई। After having cross the limitation of imagination, उन्होंने इमेजिनेशन की लिमिटेशन को बहुत क्रॉस किया, लेकिन वे जो अपने जीवन में चाहते थे वो कभी पा नहीं सके। नेक्स्ट हेडिंग है combination of thoughts and feeling. Thoughts विचारों का और फीलिंग का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है metaphysical poetry में। तो क्या कॉम्बिनेशन है, आइए देखते हैं। It was T S Eliot, ये टी एस इलियट था, हु फाउंड, जिसने पाया आउट the extraordinary quality को in metaphysical poetry. Metaphysical poetry में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटी को किसने पाया था? टी एस इलियट में। विच इंप्लाइज, जिसने इंप्लाइज किया यूनिफाइड मेरा नॉलेज, नॉलेज को यूनिफाइड, पूरी तरह से यूनिफाइड थी knowledge. According to him Jim Hunter, Jim Hunter के अनुसार metaphysical poetry, metaphysical poetry थी हैज़ द प्रोडक्शन, एक प्रोडक्शन है उसका ऑफ इंटेलिजेंसी का, इफोर्ट का, एज सेंसेज, जैसे सेंसेज होते हैं। metaphysical poetry, मेटाफिजिकल जो पोइट्री है हैड सच अ प्रोसेस, एक ऐसी प्रोसेस है, प्रक्रिया है, एंड डीपली नॉलेज और गहरा ज्ञान है, विच कुड इंक्लूड, जो इंडल्ज हुआ है मतलब मिला हुआ है, एंड टाइप्स ऑफ एक्सपीरियंस, जो उनके अनुभवों को दिखाता है, इसके मेटाफिजिकल पोएट जो होते हैं। The words of metaphysical poetry, metaphysical poetry के जो वर्ड्स होते हैं, ट्राइड कोशिश करी है उन्होंने, metaphysical poetry ने कोशिश की है टू फाइंड आउट करने की प्रॉपर सिनोनियम। सिनोनियम तो जानते हैं एक शब्द के वही मीनिंग, मतलब जैसे ब्यूटीफुल है तो हैंडसम, तो इस तरह से सिनोनियम वही ज़्यादा निकालने की कोशिश की उन्होंने। अकॉर्डिंग टू जॉनसन, जॉनसन के, जॉन डन के अनुसार, though was such experience, though was such एक ऐसा अनुभव था विच कुड चेंज, जिसने बदल दिया in the attitude of individual. Individual जो होते हैं, एक ऐसा व्यक्ति जिसका अधिक सम्मान होता है, एक ऐसा व्यक्ति जो इंडिविजुअल होता है, अलग होता है सबसे, तो उसे भी उस metaphysical poetry पढ़कर बदल चुका है वो भी। तो आशा करते हैं पार्ट वन आपको अच्छा लगा हो।